मैं भारत को भारती अता की माननेता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ अब इसके आगे का एक सोत्र बागवट्टी ची कहते हैं कि जब भी आप खाना खाएं तो हर समय ये बात का ध्यान रखें हर समय कि दो ऐसी विरुद्ध वस्तुएं एक साथ ना खाएं जिनका गुण और स्वभाव एक दूसरे के विपरीत है दो विरुद्ध वस्तुएं एक साथ कभी भी ना खाएं ये है सीधा सूदा सूद अब आप कहेंगे हमें पता नहीं विरुद्ध वस्तूओं क्या हैं मैं कुछ विरुद्ध वस्तूओं की सूची बता देता हूं डिटेल सूची तो बागवट्टी जी ने बताई है 103 वस्तूओं हैं जो एक दूसरे के एकदम खिलाफ है 103 वस्तू है जैसे सबसे पहली वस्तू उन्होंने बोली है प्याज और दूद दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन है दूद और प्याज साथ में खाया तो बीसियों बीमारी आने ही वाली है सबसे ज़्यादा बीमारी आएंगी त्वचा की आपको सुराइसिस होगा आपको एक्जीमा होगा आपको खाज होगी आपको कुजली होगी अगर प्याज दूद साथ में खा रहे हैं तो कभी भी ना खाएं इसी तरह से वो कहते हैं कि कटहल कटहल को क्या कहते हैं कटहल समस् दूद और जैक फ्रूट कभी न खाएं, दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन, और दूद और ऐसा कोई भी फल साथ में न खाएं, जो सिट्रिक एसिड प्रधान है, सिट्रिक एसिड आप समझते हैं, संत्रा, मुसम्मी, नारंगी, अंगूर, खटी चीज, एक खटी चीज तो आपकी बनाई होई है, एक खटी चीज भगवान की बनाई हो, तो भगवान की बनाई होई खटी चीज है, दूद के साथ जानी दुश्मन है, बागवट जी ने बहुत साल रिसर्च करके बताया, एक ही खटा फल है, जो दूद के साथ खाएं, वो है आवला, आवला, आ तो दूदद के साथ जरूर खाएं बाकिकोई फल जिसमें खट़ापन है वो दूदद के साथ ना खाएं ám भी आम अगर खट़ा है तो दूदद के साथ ना खाएं मीठा है तब ही खाएं आम और दूद को इस दोस्ती बहुत जवर जस्त है लेकिन खटे आम की दूद से दोस्ती नहीं है मीठा आम, एकदम मीठा आम पका हुआ आम, उसी को दूद के साथ खा सकते, एक और उन्होंने गिना है वैसे तो आप जैन है, तो ये बात आपके लिए लागू ही नहीं होती, लेकिन जैन नहीं है इसलिए कह रहा हूँ, तो कभी भी शहद और घी एक साथ ना काएं, दुनिया का सबसे खराब जहर है ये शहद और घी शहद घी साथ में ना काएं शहद खाना है तो घी ना काएं घी खाना है तो शहद ना काएं इसी तरह से उड़त की दाल और दही गलती से भी साथ में ना खाएं उड़त की दाल वैसे तो मैंने कल बोला था दूइदल दूइदल में सबसे खतरनाक है उड़त की दाल उड़त की दाल के बारे में जितनी भी रिसर्चिस भारत में हुई हैं वो ये कहती हैं कि ये दालों की राजा है इसलिए ये अकेला ही खाएं इसके साथ दही नहीं खा सकते उड़त की डाल के साथ डालों की राजा है राजा अकेला ही रहता है ऐसा कहा जाता है तो ओड़त की डाल भरपूर खाएं मना नहीं है लेकिन अकेली खाएं और बाकी जो डाले हैं अरहर की डाल हैं मूम की डाल हैं तो मैंने कल कहा था कि ये भी दुईदल में हैं दही तो ना खाएं लेकिन कोई मजबूरी में खाना है तो उपाए मैंने बताया था कि दही गरम खरके खाएं मने दही में भगहार लगा के खाएं ताकि तासीर गरम हो जाए उसके या मठा गरम करके खाएं तासीर उसकी गरम हो जाएं लेकिन मेरी आपको विनम रविंती है उड़त की दाल के साथ तो बिल्कुल ना दही खाएं ना मठा काएं बगारा हुआ भी नहीं खाएं बागवट जी कहते हैं कि चले गई नहीं मैंने इस पर मेरे अपने कि इस पर इक्सपरिमेंट किया मैंने एक दिन कहा कि चलो खाके देखते हैं बागवट जी ने का ना खाएं खाके देखें क्या होता है शरीर को तो मैंने खाने से पहले मेरा blood pressure चेक किया और उड़त की दाल खाने के बाद दही खाया और फिर blood pressure चेक किया तो मेरा blood pressure 22-25% बढ़ा हुआ था फिर मैंने सोचना शुरू किया कि रोज-रोज अगर मैं ये खाने लगूं उड़त की दाल और दही उड़त की दाल तो 100% 6-8 महिने में heart attack आई जाएगा इसका मतलब माताओं बहनों से हाथ जोड़कर निवेदन है दही बढ़ा कभी भी नहीं क्योंकि दही बढ़ा में उड़त की दाल का बढ़ा अगर है तो दही बिलकुल नहीं अगर आपको दही बढ़ा खाना ही है तो मूंकी दाल का मूंकी दाल का बढ़ा है दही बढ़ार कर या मठा बढ़ार कर आप ले सकते हैं उड़त की दाल का बढ़ा अगर बनाया है तो दही के साथ तो गलती से भी नहीं उड़त की दाल का बढ़ा सीधे चटनी से खा सकते हैं दही से नहीं और अगर शादी ब्याह है आपके घर में तो मीनू बनाते समय ध्यान रखें कि महमानों को उड़त की दाल का बड़ा और दही ना परोसें नहीं तो दोहरे पाप के भागीदार बनें आप अपना तो नाश करेंगे या आने वालों का भी नाश करेंगे और अतित बागवठी के साथ में ना खाएं और वह कहते हैं कि अगर आप में यह सुत्र धारन कर लिया तो जिंड़गी वर आप निसंग कोच बिना किसी रोख के जीवन बिता सकतें दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइब कमेंट और शेयर करें और हां हमारा Android एप डाउनलोड करना ना भूलें